रोडीज देश का one of the most popular reality show है और ये इंडिया के longest running reality show में से एक है पर कैसे हुई थी रोडीज की शुरुवात? कैसे टेलिविजन पर लाया गया था ये unique concept? कौन थे रोडीज सीजन 1 के contestant और अब वो सब कहा है? जानेंगे आज की इस वीडियो में रोडीज का पहला सीजन 2003 में रिलीज वा था शायद आपको ना पता हो बट रोडीज वस partially inspired by the US TV reality show called Road Rules पहले रोडीज का नाम actual में रोडीज नहीं था इट वस नेम्ट साथ बट देन मेकर्स डिसाइड़ की वो नाम चेंज करेंगे and they named finally it Road Raj फिर कुछ और discussion हुए and finally show का नाम decide हुआ as रोडीज रोडीज के पहले सीजन को हम मेकर्स का experiment कह सकते हैं उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ये show इतना बड़ा success होगा आप मानेंगे नहीं बट रोडीज के first season में उसका budget रोपेज 500 इच डे का था and इसमें उनका खाना वगेरा सब कुछ अरेंज करना होता था रोडीज का format निखिल जे अलवा ने बनाया था निखिल वाज दी ओनर आफ मिट टेक स्टूडियो जिसने रोडीज के पहले दो सीजन प्रड्यूस करे थे निखिल ने रोडीज को एक ऐशा शोचा ता जिसमें वो इंडिया के यूद को एक साथ ला सके तुरू social work and random act of kindness अब बात करते हैं Rodis के सीजन 1 के contestants के बारे में रनWiJay सिना सबसे पहले बात करेंगे Rodis season 1 के winner रनWiJay सिना की रनविजय ने रोडीज जीता और फिर वो रोडीज के साथ ही जुड़ गए यहां तक कि रोडीज को रनविजय के नाम से ही जाना जाता है इसके अलावा रनविजय MTV के कुछ और शोस जैसे कि स्प्लेट सुला के साथ भी जुड़े हुए है अब लगता है दोनों के बीच कुछ प्रॉब्लम्स हो गई है और रनविजय MTV से अलग हो गए है रनविजय करेंटली नेटफ्लिक्स के इन रियल लव को होस्ट करते हुए दिख रहे हैं बाकी कंटेस्टेंट को कोई खास पॉपिलारिटी नहीं मिली पर फिर भी कुछ के बारे में बात कर लेते हैं मीनी गोयल मीनी गोयल has kept her social media private इसलिए उनके बारे में कोई जानकारी हमारे पास नहीं है दिव्या शुकला बात करें दिव्या की तो वो बैंगलॉर से थी शो के बाद से ही उनके बारे में कोई इन्फरमिशन अवेलेबल नहीं है रंजित बजाज रंजित बजाज अब एक माउंटेनर और स्वीमर है 2013 में he made a record of highest altitude swim on the Limka book by an Indian नताशा गुलाटी नताशा की बात करें तो वो रोडी के बाद से ही on screen नहीं दिखाई दी है वो अपने husband के साथ गुरगाओं में रहती है नूर बेंस नूर पंजाब से थे अब ही settled in USA और वो एक child and adolescent psychiatric doctor है Tony Cordelia Tony Pune से थे अब वो गोवा में रहते हैं वो एक industrial designer है He is head of production at Jossmo studio So that's it for today कौन है आपका favorite roadies winner हमें comment करके जरूर से बताए वी होप आज की वीडियो आपको पसंद आई हो If yes तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और ऐसी ही और वीडियो के लिए Don't forget to subscribe the channel